Welcome to N S twenty four classes. Friends, आज हम आपको पॉलिटी का लेक्चर फर्स्ट कराएंगे जो कि भारतीय संविधान से है और ये पॉलिटी का पहला लेक्चर है, इसको आप समझें, देखिएगा। बात करते हैं हम, सबसे पहले बात करेंगे हम ईस्ट इंडिया कंपनी की। किसकी बात करेंगे? East India East India company. किसकी बात करेंगे? East India company. East India company की हम बात करेंगे। ईस्ट इंडिया कंपनी की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए। इकतीस दिसंबर सोलह सौ में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो जाती है। और ये स्थापना कहाँ होती है? ये होती है लंदन में। कहाँ होती है? लंदन में। ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना लंदन में हो जाती है। और इसका जो प्रशासन होता है, इसका प्रशासन में क्या होता है, इसका जो प्रशासन होता है, प्रशासन में एक गवर्नर, एक गवर्नर होता है, एक गवर्नर और चौबीस अन्य सदस्य, चौबीस अन्य सदस्य, ठीक है, चौबीस अन्य सदस्य होते हैं। महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने कहा, इन्हें जो है अनुमति दे दी पूर्वी देशों के साथ व्यापार करने की। सोलह सौ का चार्टर एक्ट में तब एक एक्ट आया, सोलह सौ का, सोलह सौ का चार्टर एक्ट, किस नाम से? सोलह सौ का चार्टर एक्ट। इस एक्ट के मुताबिक क्या हुआ, महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने कंपनी से कहा कि तुम पंद्रह वर्षों के लिए, तुम पंद्रह वर्षों के लिए पूर्वी देशों के साथ व्यापार कर सकते हो। उन्हें एक खुली छूट दे दी गई। जैसे कि यहाँ पर एक खुली छूट जैसी ही दी गई, बाद में कंपनी ने अपने पैर भारत में ऐसे पसारे कि उन्होंने जो है फिर वहाँ पे एक अपनी जो है कब्जा कर लिया। ठीक है, क्या करा इन्होंने जो है फिर भारत पर कब्जा कर लिया। आए थे व्यापार करने के लिए और कर लिया कब्जा। कहने का मतलब प्रशासन चलाने लगे, मतलब पूरा जो है कंट्रोल करने लगे। किसको? भारत को। भारत पर पूरा इन्होंने अपना अधिकार जमा लिया। और बाद में जो है लोगों को परेशानी हुई। फिर इनके लिए जो है जो विदे जो जो कि आपकी ब्रिटिश सरकार थी, जो कि ब्रिटिश सरकार थी, उसने कई सारे बदलाव किए चार्टर एक्ट में। ठीक है, कई सारे चार्टर एक्ट आए, फिर अधिनियम, फिर जो है रेगुलेटिंग एक्ट आया, फिर अधिनियम बने। ठीक है, तो इस तरीके से हम बात करेंगे आगे भी। चलिए देखते हैं इसके बारे में।
तो यहाँ पर क्या हुआ था, इनकी अपनी जो है गवर्नर और उसकी परिषद हुआ करती थी, ठीक है। क्या हुआ करता था, गवर्नर एक ग-, इनका गवर्नर हुआ करता था, उसकी और परिषद भी हुआ करती थी, ठीक है, अपना गवर्नर और परिषद हुआ करती थी। महारानी, महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने, महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने पंद्रह वर्षों के लिए, के लिए व्यापार के लिए जो है अनुमति दे दी, ठीक है, पूर्वी देशों के साथ। किसके साथ? पूर्वी देशों के साथ, ठीक है, पूर्वी देशों के साथ जो है अनुमति दे दी गई। आगे क्या होता है, आगे आता है 1726 का चार्टर एक्ट। 1726 का चार्टर एक्ट, 1726 के चार्टर एक्ट में क्या बदलाव किया गया? देखो पहले जो था क्या था, Calcutta presidency, Calcutta presidency, Calcutta presidency में जो था एक गवर्नर प्लस उसकी परिषद, क्या हुआ करती थी, एक गवर्नर हुआ करता था और उसकी परिषद हुआ करती थी, ठीक है। इसी तरीके से मद्रास में, मद्रास में भी यही हुआ करता था, ठीक है, उसकी प-, मद्रास प्रेसिडेंसी, उसमें भी एक गवर्नर और एक उसकी परिषद हुआ करती थी, ठीक है। इसी तरीके से बम्बई में, बम्बई में भी यही हुआ करता था कि उसकी परिषद हुआ करती थी और उसका गवर्नर हुआ करता था, ठीक है। अब इसके जो, इसके लिए जो विधि या कानून बनाया कर, बनाया करता था वो कहाँ बनता था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बनाया करते थे जो इंग्लैंड में स्थित थे, ठीक है। जो, इसका लिए विधि लिखिएगा, विधि या कानून, इनके लिए विधि या कानून कौन बनाया करता था, इनके लिए विधि या कानून जो है इंग्लैंड में जो स्थित, इंग्लैंड में, समझते चलिएगा बहुत अच्छी तरीके से, किसी भी एग्जाम में आप अगर एग्जाम देंगे उसमें आपको ये इसमें से क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। जो इंग्लैंड में स्थित बोर्ड ऑफ डायरेक्टर था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, उसमें जो है उसमें भी एक गवर्नर, एक गवर्नर और 24 अन्य सदस्य हुआ करते थे, 24 अन्य सदस्य हुआ करते थे, 24 अन्य सदस्य हुआ करते थे। अब क्या होता है, जब ये चार्टर एक्ट जब ये लाया गया तो ये क्यों लाया गया था, ये इसलिए आया था कि प्रत्येक प्रांत, प्रत्येक प्रांत जो है अपने अपने, प्रत्येक प्रांत जो है अपने अपने गवर्नर और उसकी परिषद बना सकती थी, रख सकती थी, ठीक है। एक गवर् प्रत्येक जो था गवर्नर अपने अपने गवर्नर और उसके परिषद बना सकती थी, ठीक है। इसी तरीके से जो है आगे देखते हैं हम फिर क्या होता है। फिर आता है सत्रह सौ सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट। यहाँ से हमारा संविधान, यहाँ से जो है सारी किताबों में से जो दिया है, जितनी भी किताबें हैं उसमें दिया हुआ है सत्रह सौ तिहत्तर के, सत्रह सौ तिहत्तर का regulating act, regulating regulating act, इसकी हम बात करेंगे। देखिए सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट, इसका मतलब होता है संचालन। क्या मतलब होता है रेगुलेटिंग का मतलब होता है संचालन, ठीक है। अब ये जो रेगुलेटिंग आया था वो किसकी सिफारिश पे आ रहा आया था भाई? किसी ना किसी वजह से तो आया होगा, या किसी ने सिफारिश करी होगी तब आया होगा, या फिर किसी मतलब किसी ना किसी की के कहने पे एक रेगुलेटिंग एक्ट वगैरह जो भी होता था वो किसी ना किसी की वजह से ही होता था। कोई ना कोई प्रॉब्लम होती थी पहले वाले एक्ट में, तभी ये नया एक्ट आया करता था, ठीक है। तो इसकी सिफारिश थी लॉर्ड लॉर्ड नॉर्थ, नाम याद रखेंगे, लॉर्ड नॉर्थ के द्वारा जो बनाई गई थी, जो थी गुप्त कमेटी, ठीक है, गुप्त कमेटी, गुप्त समिति, ठीक है, गुप्त समिति, ठीक है, की सिफारिश पे जो है सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट लाया गया, जिसमें कि बंगाल, जिसमें कि बंगाल प्रेसिडेंसी, जिसमें बंगाल प्रेसिडेंसी, जिसमें बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन जो थे वो कौन कौन था ये देख लेते हैं हम। बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन थे आपके मद्रास, मद्रास प्रेसिडेंसी, और एक थी आपकी बम्बई प्रेसिडेंसी। कौन कौन सी? मद्रास प्रेसिडेंसी और बम्बई प्रेसिडेंसी। ये कहाँ, ये क्या था? ये इसके अधीन थी दोनों, ठीक है। जो बंगाल का गवर्नर जनरल गवर्नर हुआ करता था, जो बंगाल का गवर्नर हुआ करता था उसको कहने लगे बंगाल का, बंगाल का गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल क्या कहने लगे? बंगाल का गवर्नर जनरल कहने लगे। जो पहले गवर्नर जनरल थे बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन बने? वो थे वारेन हेस्टिंग, वारेन हेस्टिंग।
कौन थे? वॉरेन हेस्टिंग। ठीक है, इस चीज को आप याद रखेंगे। दूसरा है आपका board of director, board of director. ठीक है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की स्थापना की गई। जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में जो था, एक गवर्नर हुआ करते थे और 24 अन्य सदस्य, 24 अन्य सदस्य हुआ करते थे। ठीक है, जो 24 अन्य सदस्य हुआ करते थे, इसमें क्या हुआ, पहले इनका जो कार्यकाल था, जो पहले कार्यकाल हुआ करता था वो एक वर्ष के लिए हुआ करता था। ठीक है, पहले कार्यकाल इनका कितने, एक वर्ष के लिए हुआ करता था। फिर इससे बढ़ाकर, फिर इससे बढ़ाकर कितना कर दिया गया, 4 वर्ष के लिए कर दिया गया। कितना कर दिया गया, 4 वर्ष कर दिया गया। अब इस 4 वर्ष में 1/4 सदस्य जो थे वो क्या हुआ करते थे, अवकाश प्राप्त करते थे। कहने का मतलब छुट्टी हो जाया, छुट्टी ले लिया करते थे या, या रिटायरमेंट हुआ हो जाया करता था। ठीक है, क्या हो जाया करता था, रिटायरमेंट। देखिए इससे आगे और बताता हूँ आपको। तीसरा पॉइंट था आपका 1774 में क्या हुआ, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई। किसकी? सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई, स्थापना। ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई। अब इसमें सर्वोच्च न्यायालय की जब स्थापना हुई तो इसमें एक तो थे चीफ जस्टिस हुए जिनका नाम था एलिजा, एलिजा इम्पे। कौन हुए? एलिजा इम्पे। और तीन अन्य जज हुए, तीन अन्य जज, उनके नाम भी मैं आपको बता देता हूं। नंबर एक चैम्बर्स, ठीक है, चैम्बर्स। नंबर दो लेमिनिस्टर, लेमिस्टर, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ये नाम आपको ये किताबों में आसान नहीं मिल पाएंगे। एक हुआ करता था हाइड, ठीक है, ये तीन अन्य जज थे और एक ये मुख्य जज, चीफ जस्टिस थे, ठीक है। इसके जो अगर ये काम अच्छा नहीं करते थे, अगर कोई शिकायत हुआ करती थी इनके सर्वोच्च न्यायालय के, और अगर कोई भी सर्वोच्च न्यायालय का अगर कोई विरुद्ध जाया करता था तो वो जो था कहाँ जाता था, इंग्लैंड में प्रिवी प्रिवी काउंसिलिंग में जाया करता था। कहाँ जाया करता था, इंग्लैंड में एक प्रिवी काउंसिलिंग थी, वहाँ जाके जो है इसकी अपील के विरुद्ध जो है अपील दायर की जाती थी, ठीक है। इसकी जो अगर शिकायत हुआ करती थी वो कहाँ हुआ करती थी, इंग्लैंड स्थित प्रिवी काउंसिलिंग में, ठीक है। और कंपनी के जो कर्मचारियों को बिना लाइसेंस प्राप्त किए जो था व्यापार की अनुमति नहीं दी गई, उनसे और छीन ली गई। जो अनुमति उनके पास थी वो इस वाले जो है एक्ट में जो है छीन ली गई थी उनसे यह अनुमति, और सभी सैनिक और सिविल शक्ति गवर्नर जनरल और उनकी परिषद को सौंप दी गई थी। ये सारी चीज़ें जो है गवर्नर जनरल जो जो सैनिक, सभी सैनिक और सिविल शक्ति जो थी वो गवर्नर जनरल प्लस उनकी परिषद को सौंप दी गई। और यदि कोई अगर जैसे कोई विवाद हुआ करता था इनके बीच में, तो निर्यायक जो निर्यायक जो मत होता था, मर्यायक निर्णायक मत, सॉरी निर्णायक मत जो हुआ करता था उसका अधिकार भी गवर्नर जनरल को ही हुआ करता था। किसको? गवर्नर जनरल को उसका अधिकार हुआ करता था, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। इस एक्ट की कमियों को दूर करने के लिए दो अधिनियम पास हुए, वो कौन कौन से? वो है डियाज अधिनियम और एक इंडिया बिल ऑफ फॉक्स। क्या? India bill of fox pass किया गया। मगर ये पास हुए नहीं, तो इसके अगर ये पास नहीं हुए तो फिर क्या हुआ, नॉर्थ और फॉक्स की जो मिलीजुली सरकार थी उन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया। क्या हुआ, नॉर्थ और फॉक्स की जो सरकार थी उसने अपना इस्तीफा दे दिया, ठीक है। वही वाली बात है, अगर कोई चीज़ काम नहीं हो पाता है तो उसका सरकार का रहने का कोई मकसद नहीं रह जाता है ना। उसका तो ये होता है कि भाई अब तो जब हमारी जब कोई चीज़ कहना ही नहीं माना जा रही है हमारा, या हमारी जो है अगर हम कोई चीज़ पास करा रहे हैं जब वो चीज़ नहीं हो पा रही है तो ऐसी सरकार का क्या फ़ायदा। इसके बाद में फिर क्या होता है, इसके बाद में आता है आपका सत्रह सौ इक्यासी का act of settlement, act of settlement, act of settlement, ठीक है। सत्रह सौ इक्यासी का एक्ट ऑफ सेटलमेंट आता है, जिसमें कि गवर्नर प्लस परिषद को सर्वोच्च न्यायालय की आधिकारिकता से जो बाहर कर दिया जाता है। कहने का मतलब क्या है, जो गवर्नर और उसकी परिषद थे उनके जो अधिकार थे उससे उनको बाहर कर दिया गया कि भाई अब जो है तुम जो है इसमें से बाहर हो जाओ, ठीक है। बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन मुंबई प्रेसिडेंसी हुआ करती थी और फिर पहले हुआ करती थी, अब इसमें क्या करा, बिहार और उड़ीसा को भी शामिल कर लिया गया। पहले क्या हुआ करता था, बम्बई, मद्रास और बम्बई हुआ करती थी, अब इसमें क्या हुआ, बिहार और उड़ीसा को भी शामिल कर लिया गया।
इन सभी प्रांतों के लिए कानून बनाती थी कौन? बंगाल प्रेसिडेंसी, ठीक है। इन्हीं सब, इन सभी जो है प्रांतों के लिए जो कानून बनाया करती थी वो बंगाल प्रेसिडेंसी बनाया करती थी। अब भारतीय राजस्व से जो है सभी संबंधित अधिकारी भी सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार से बाहर हो गए। कहने का मतलब यह जो भारतीय राजस्व जो आता था, जितना भी पैसा आया करता था या जो भी काम हुआ करता था, उससे जो है ये सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार भी इससे बाहर हो गए, ठीक है। अब क्या होता है, देखो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी, लिखने की अगर आप ज़रूरत है तो आप मेरे साथ साथ वैसे ही लिखते रहें, ठीक है, ठीक है। इसके बाद में हम बात करते हैं सत्रह सौ चौरासी का। इसके बाद में कौन सा आता है? सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है, पिट्स इंडिया एक्ट आता, ये सेटलमेंट आया था। अब आ गया पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है। अब पिट्स इंडिया एक्ट का जो शीर्षक था, मतलब एक टैग, मतलब एक श्लोक कहते हैं, स्लोगन, वो क्या था? भारत में ब्रिटिश अधिकाराधीन क्षेत्र। क्या था? अधिकाराधीन क्षेत्र। भारत में ब्रिटिश अधिकार अधिकाराधीन क्षेत्र, ठीक है, ये हुआ करता था। अब इसमें कंपनी के जो कंपनी के जो जो व्यापारिक क्रियाकलाप थे, राजनीतिक क्रियाकलाप थे, वो कौन-कौन देखा करता था? देखो व्यापारिक क्रियाकलाप की बात करें हम, व्यापार से संबंधित अगर को, कोई भी काम हुआ करता था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर संभाला करते थे, ठीक है, जो कि पहले से ही था। और राजनीतिक क्रियाकलाप में एक चीज जोड़ दी गई, बोर्ड ऑफ कंट्रोल। क्या जोड़ दिया गया? बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ठीक है। इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। देखिए भारत में ब्रिटिश ब्रिटिश अधिकार अधिकार काराधीन अधिकाराधीन क्षेत्र, ये इसका क्या था? ये इसका एक शीर्षक था। क्या था? शीर्षक था, ठीक है। इसमें जब कंपनी कंपनी के जो अधिकार व्यापारिक क्रियाकलाप थे वो किस किस के? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, व्यापारिक लिखना लिख देता हूँ, चलिए। व्यापारिक जो व्यापारिक क्रियाकलाप जो देखा करते थे board of board of director, ठीक है, ऐसा लिख देते हैं शॉर्ट में। और राजनीतिक जो राजनीतिक क्रियाकलाप देखा करते थे वो देखा करता था, ये पहले से ही था, ठीक है, ये पहले से ही था और ये अब हुआ बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ठीक है, बोर्ड ऑफ कंट्रोल। इसमें क्या हुआ, इसमें छह सदस्य हुआ, इंग्लैंड में स्थित कुल छह सदस्य, इसमें जो है इंग्लैंड में जो है ए, क्या हुआ करते थे, छह सदस्य हुए थे, इंग्लैंड में स्थित हुआ करते थे छह सदस्य। कितने सदस्य, छह सदस्य हुआ करते थे। इनकी जो नियुक्ति करते थे, इनके नियुक्ति का जो अधिकार था वो किसके पास था, सम्राट के पास था। इनकी जो नियुक्ति का अधिकार था वो किसके पास था, सम्राट के पास था, ठीक है, वहाँ के जो राजा थे उसके पास था, ठीक है, सम्राट के पास था। गवर्नर जनरल प्लस उसकी परिषद और प्रांतीय गवर्नर जनरल प्लस उनकी परिषद की संख्या चार से घटाकर तीन कर दी गई, ठीक है। क्या करा गया, जो उनकी गवर्नर जनरल प्लस परिषद और प्रांतीय गवर्नर के जो उनकी जो परिषद हुआ करती थी उसे चार से घटाकर तीन कर दी गई, ठीक है। इस चीज़ को आप समझेंगे। दूसरी तीस चौथी चीज़ है आपने, चौथी चीज़, कंपनी के जो कर्मचारी थे उन्हें मना कर दिया गया, आपको रिश्वत या उपहार लेने पर जो है उनके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया गया था, उपहार या रिश्वत, ठीक है। अंग्रेज अधिकारियों द्वारा किए गए अवैध कार्यों के लिए इंग्लैंड में एक न्यायालय की स्थापना की गई कि अगर जो अंग्रेज अधिकारी हैं अगर वो अवैध कार्यों के लिए अगर वो अवैध कार्य करते हैं और ज़्यादा परेशान करते हैं लोगों को, तो उनके लिए जो है एक न्यायालय बनाया गया, वहाँ पर उनकी सुनवाई होगी इंग्लैंड में, ठीक है, वहाँ पर उसकी जो है सुनवाई हुआ करती थी। गवर्नर जनरल किसी राजा के युद्ध या वह संधि के लिए अगर संधि करना चाहता था तो उसे अनुमति लेना पड़ती थी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से। इतनी बात आपको समझ में आ गई हो तो अच्छी बात है। चलिए आगे देखते हैं, चलिए इसका आगे देखते हैं हम। फिर आता है सत्रह सौ छियासी का, ठीक है, सत्रह सौ छियासी का एक्ट आता है। इसमें क्या होता है, गवर्नर जनरल के गवर्नर जनरल को जो प्रधान सेनापति बना दिया गया, गवर्नर जनरल को ही प्रधान सेनापति बना दिया गया, ठीक है। जो गवर्नर जनरल हुआ करते थे उनको ही प्रधान सेनापति बना दिया गया, ठीक है। क्या बना दिया गया, प्रधान सेनापति, प्रधान सेनापति बना दिया गया, प्रधान सेनापति क्या बना दिया गया, प्रधान सेनापति बना दिया गया। और विशेष परिस्थितियों में परिषद के निर्णय को न मानकर गवर्नर जनरल के निर्णय को माना जाएगा, ये कह दिया गया इसमें, ठीक है। क्या कहा गया, कहा गया कि विशेष परिस्थितियों में, मतलब विशेष परिस्थितियों में परिषद के निर्णय को न मानकर, किसके, परिषद के निर्णय को न मानकर गवर्नर जनरल के निर्णय को माना जाएगा, ठीक है। परिषद के जो सदस्य हुआ करते थे उनका निर्णय नहीं मानकर गवर्नर जनरल के निर्णय को माना जाएगा, ठीक है। इस एक्ट में ये कह दिया गया। इसके बाद में आता आपका सत्रह सौ तिरानवे का, ठीक है, तिरानवे का एक्ट। उसमें क्या कहा गया? उसमें कहा गया बोर्ड ऑफ कंट्रोल सदस्यों के वेतन के राजस्व से दिया जाएगा। बोर्ड ऑफ कंट्रोल का जो, जो, जो सदस्य थे उनका वेतन जो है भारत के राजस्व से दिया जाएगा, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आई? चलिए ठीक है। इसके बाद में आपको मैं बताता हूँ 1813 का चार्टर एक्ट, चार्टर एक्ट, ठीक है, 1813 का चार्टर एक्ट। 1813 के चार्टर एक्ट में क्या हुआ? इसमें, इसमें दो चीज़ें ये हुई हैं। एक तो पहली चीज़ भारतीय, भारतीय शिक्षा, भारतीय शिक्षा अधिनियम पास किया गया, भारतीय शिक्षा अधिनियम। दूसरा धार्मिक, धार्मिक निर्योगिता, धार्मिक निर्योगिता अधिनियम, ठीक है, धार्मिक निर्योगिता अधिनियम। अब इसमें क्या हुआ? इसमें कहा गया कि भारतीय शिक्षा पर, भारतीय शिक्षा पर प्रतिवर्ष कितने, प्रतिवर्ष एक लाख रुपए, एक लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। कितने लाख रुपए? एक लाख रुपए खर्च किए जाएंगे, ठीक है। और इसमें क्या कहा गया? इसमें कहा गया कि प्रति, प्रतिवर्ष जो है एक लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। क्या किए जाएंगे? खर्च किए जाएंगे, ठीक है। इसमें कहा गया कि जो ईसाई पादरी हैं ये अपना प्रचार प्रसार करेंगे, और अगर इनके प्रचार प्रसार को कोई अगर नहीं मानेगा, अगर प्रचार वो अगर कोई भी धर्म नहीं अपनाएगा तो उसकी जो है, उसकी जो है ज़मीन जायदाद मतलब अपने कब्जे में ले ली जाएगी उनके बच्चों की, जब तक वो मान के चलिए, जब तक वो जैसे कि, जैसे कि मान के चलें, जैसे किसी ने अगर ये धर्म नहीं अपनाया ईसाई धर्म, तो उसको क्या करेंगे, उनकी जो ज़मीन जो है उसका अधिकार उसका ख़त्म कर दिया जाएगा। जैसे कि शाहजहाँ ने करा था। शाहजहाँ ने क्या कहा था, करा था, उन्होंने ये करा था कि जो भी, जो भी मुसलमान नहीं होगा, मतलब जो मुसलमान मुस्लिम धर्म नहीं अपनाएगा उसको जो है उसकी ज़मीन, अगर जब तक उसको ज़मीन नहीं मिलेगी उसकी, जब उसके मरने के, उसके बाप के मरने के बाद में जब तक वो, जब तक वो मुसल, मुस्लिम धर्म नहीं अपना लेगा, ठीक है। ये शाहजहाँ ने भी कहा था। और शाहजहाँ तो बस खाली एक अंदरूनी तरीके से धर्म का प्रचार कर रहे थे, उनसे ज़्यादा जो खुले धर्म से प्रचार कर रहे थे वो कौन थे? औरंगज़ेब, ठीक है। औरंगज़ेब जो थे वो खुले धर्म से प्रचार कर रहे थे, उनका भी उन्होंने भी अपना जो है जोरों शोर से जो है धर्म का प्रचार किया था, ठीक है। इसी तरीके से देखिए आपको इस बार ये वाली बात भी आपको समझ में पड़, समझ में आ गई होगी और ये वाली बात भी आपके समझ में आ गई होगी, आशा करता हूँ, ठीक है। अगला पॉइंट देखिएगा, कंपनी के व्यापारिक अधिकार को समाप्त कर सभी ब्रिटिश जनों को व्यापार की अनुमति मिल गई। उस वक्त क्या हुआ था, जो है उनकी व्यापार की अनुमति जो है छीन ली गई थी, अब इन्हें व्यापार की अनुमति मिल गई, लेकिन चाय का व्यापार और चीन के व्यापार साथ जो है कंपनी का अधिकार एक अधिकार होगा, मतलब उसका जो है अधिकार जो है उनके पास नहीं था, ठीक है। तो इसमें यह एक अपवाद रहा है, चाय का व्यापार और चीन के साथ में जो व्यापार कंपनी का एकाधिकार होगा, ठीक है, बस ये कहा गया था इसमें। इसके बाद में आता आपका 1833 का चार्टर, 1833 का चार्टर एक्ट। 1833 के चार्टर एक्ट में बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है भारत के गवर्नर जनरल बने, पहले भारत के गवर्नर जनरल बने, ठीक है। कौन लाल, देखो मैं आपको लिख देता हूँ इसके बारे में, बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का जनरल गवर्नर कहे जाने लगा, कहा जाने लगा, ठीक है, कहा जाने लगा। और इस जो सबसे पहले बने वो कौन बने, ये बने आपके लॉर्ड विलियम बेंटिक। कौन बने? लॉर्ड विलियम बेंटिक। कौन बने? लॉर्ड विलियम बेंटिक, ठीक है। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। पूरे भारत का कानून, पूरे एक भारत, मतलब कहने का मतलब ये था, फिर तीन चीज़ें इसमें ऐसी हुई कि कहा गया कि पूरे भारत, पूरे भारत का, पूरे भारत का कानून, पूरे भारत का कानून, पहली चीज़ तो आपकी ये हो गई। दूसरी क्या हुआ, दूसरा हुआ आपका पूरे भारत के लिए एक बजट, पूरे भारत के लिए एक बजट। तीसरी चीज़ क्या हुई आपकी, आयोग गठन करने की शक्ति, आयोग गठन करने की शक्ति, ठीक है। इन चीज़ों को जो है इनके जो किसके किसके अंडर में आया करती थी ये? गवर्नर जनरल के अंडर में। किसके अंडर में? गवर्नर जनरल के अंडर में आया करती थी, ठीक है। 1834 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में विधि आयोग का गठन किया गया। इसमें कुल सदस्य चार थे। कितने सदस्य थे? चार सदस्य थे। 1834 में लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में, ठीक है, क्या विधि आयोग का गठन किया गया। और कंपनी के जो व्यापारिक एकाधिकार थे वो चीनी वो चीन के साथ व्यापार और चाय के साथ व्यापार जो है उसको समाप्त कर दिया गया था पूर्ण तरीके पूरी तरीके से। यहाँ जो है कुछ कुछ मतलब प्रतिबंध लगाए गए थे जो पूरी तरीके से जो इसको प्रतिबंधित किया गया था इनके साथ में, तो वो 1833 के चार्टर एक्ट में जो है पूरी तरीके से इनके ऊपर पाबंदी लगा दी गई थी, ठीक है। अब 1833 के एक्ट के के तहत बाद में जो नियम पास होने हुए उसे जो है अधिनियम कहा जाने लगा। उसको जो है क्या कहा, विनियम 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 कहा जा कहा गया था, ठीक है। इस चीज़ को आप समझ लेंगे। आशा करता हूँ कि इतनी बात आपको समझ में आई। चलिएगा, देखिए इसके बाद में आता है आपका अट्ठारह का चार्टर एक्ट, अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट, ठीक है। अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट में बताया गया कि विधायी शक्ति और प्रशासनिक शक्ति से जो है अलग कर दिया गई थी। विधायी शक्ति जो है प्रशासनिक शक्ति से अलग कर दी गई और बंगाल के प्रशासन को संभालने के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त किया गया। कौन? लेफ्टिनेंट गवर्नर को जो है नियुक्त किया गया और विधि निर्माण के लिए विधान परिषद की स्थापना हुई, जिसमें कि न्यूनतम संख्या आठ और अधिकतम संख्या बारह हो सकती थी, ठीक है, उनके सदस्यों की। इसके द्वारा जो है पास नियम को जो गवर्नर जनरल पास करता था जो अधिनियम बन जाया करता था। कहने का मतलब यह है जो विधान परिषद की जो विधान परिषद जो है किसी चीज़ को पास करती थी, किसी नियम को, तो उस, जब उसको फिर कौन पास करता था? गवर्नर जनरल पास करता था, तब यह अधिनियम बनता था। जैसे कि आप राज्यपाल हैं, भाई राष्ट्रपति जैसे पास करते हैं किसी भी बिल को, तो वो क्या बन जाती है? अधिनियम बन जाता है, ठीक है, क्या बन जाता? अधिनियम। इसी तरीके से कंपनी के जो कर्मचारियों के लिए के लिए जो भर्ती हुआ करती थी, कर्म कर्म कंपनी के जो कर्मचारी हुआ करते थे उनके लिए जो भर्ती हुआ करती थी, वो फिर प्रतियोगिता परीक्षा शुरू कर दी गई उनके लिए कि भाई अब तुम जो है प्रतियोगिता परीक्षा करो, उसमें जो है तुम्हें लगाया जाएगा, ठीक है। और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की सदस्यों की संख्या 24 से घटाकर 18 कर दी गई। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की जो संख्या थी 24, उसको घटाकर कितना कर दिया गया? 18 कर दिया गया। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। इसके बाद में क्या होता है, इसके बाद में आता है आपका अठारह सौ तिरपन का का एक्ट, ठीक है, इसमें देख लेते हैं हम इसमें क्या हुआ। इसमें जो एक नवंबर उन्नीस अट्ठारह सौ अट्ठावन में महारानी एलिजी एलिजाबेथ का जो घोषणा पत्र था वो इलाहाबाद में पढ़ा गया, ठीक है। क्या पढ़ा गया उसमें? कहा गया गवर्नर जनरल को अब जो है वायसराय कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? गवर्नर जनरल को अब वायसराय कहा जाएगा और सभी शक्तियां ब्रिटिश संसद के हाथों में चली गई। जो शक्तियां थीं किसकी? गवर्नर जनरल की, वो सारी शक्तियां ब्रिटिश संसद के हाथों में चली गई और ब्रिटिश संसद भारत सचिव को दे, दे ये शक्तियां जो है दे दी उसने, भारत सचिव को दे दी। किसने? ब्रिटिश सांसद ने जो शक्तियां थी उसके पास, उसने उसे किसे दे दी? भारत सचिव को दे दी। भारत सचिव ने क्या करा? भारत परिषद की सहायता से करेगा। उसने क्या करा, उस उसको जो है भारत परिषद को के उसमें डाल दी, जिसमें कि भारत के भारत परिषद की में जो है लोगों की संख्या कितनी थी? पंद्रह थी, जिसमें कि आठ लोग जो थे ब्रिटिश सरकार के द्वारा मनोनीत किए जाते थे और सात लोग जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के द्वारा मनोनीत किए जाते थे। इतनी बात आपको समझ में आ गई। फिर क्या हुआ? फिर एक रॉयल कमीशन बनाई और एक पील कमीशन, दो कमीशनें बनाई, जिसमें कि स्थापना इसकी जो दोनों की जो स्थापना की गई, इन दोनों को बनाया गया भारतीय सैनिकों की इसमें भर्ती के लिए। काहे के लिए बनाया गया इसको? दो, दोनों चीज़ों को भारतीय सैनिकों की भर्ती के लिए। मद्रास में जो है, मद्रास और बम्बई में कितना कितना रखने लगे? एक अनुपात तीन। कहने का मतलब एक भारतीय तो तीन कौन? ब्रिटिश सैनिक। इसी तरीके बंगाल में, बंगाल में क्या हुआ? बंगाल में भी इसी तरीके से एक और अनुपात दो में, एक अनुपात दो का मतलब एक भारतीय, दो कौन? ब्रिटिश सैनिक। इन इस चीज़ों को आपके समझ में आ रही हो तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इसके बाद में आता आपका अट्ठारह सौ इकसठ का भारत परिषद अधिनियम। भारत परिषद अधिनियम ये हम अगले, अगली क्लास में करेंगे, तो पार्ट टू में इसको हम कवर करेंगे। तो तब तक के लिए Thanks For Watching.